नमस्ते, kumar Joshi astroworld में मैं आपका स्वागत कर रहा हूं मेरे एक नए वीडियो के साथ। सितंबर महीना Gemini एसेंडेंट के लिए, मिथुन लग्न के लिए कैसा रहेगा? देखिए, एसेंडेंट शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं, लग्न शब्द। आपकी लग्न कुंडली में पहले घर में तीन लिखा होगा, ऐसा तीन लिखा होगा तो ही आप ये वीडियो देखिएगा, नहीं तो इसको यहीं स्टॉप कर दीजिएगा। आपकी कुंडली में जहां चंद्र लिखा है वहां तीन लिखा हो तो आपकी मिथुन राशि है, मिथुन लग्न नहीं। वेरी फर्स्ट थिंग, अब मिथुन लग्न होगा तो ये वीडियो देखना है। ये महीना बहुत बड़ी, देखिए ये महीना मैं तो समझता हूं कि 21 अगस्त से 15 अक्टूबर तक, 25 अक्टूबर तक, एक 21 अगस्त से 25 अक्टूबर तक बुध लग्नेश है जो आपके चतुर्थ में। ये महीने का मैंने हेडिंग लिखा है प्लान फॉर ए हाउस। अगर आप घर को प्लान कर रहे हैं, बहुत उम्दा समय से आप गुजर रहे हैं, घर का मोहर मार देंगे इस समय में। ओल्ड एज के लिए प्लान कर रहे हैं, समझो मेरे जैसी एज है आपकी 56 55 इयर्स की एज है, तो आप आपके ओल्ड एज को प्लान करने के लिए ये बेस्ट टाइम रहेगा। आपका घर गेस्ट से भरा रहेगा। ये 21 अगस्त से आपको वो दिखने ही लगा होगा कि घर पे बहुत सारे गेस्ट आएंगे। आपका घर ये 25 अक्टूबर तक घर पे, देखिए घर पे गेस्ट का आना बड़ा शुभ माना जाता है। गली अपने आंगन में कुत्ते का ना आना अशुभ है, लेकिन घर पे गेस्ट का आना बहुत शुभ है। घर आपके गेस्ट से भरा होगा और ममा के साथ का ट्यूनिंग के लिए बेस्ट टाइम है। मतलब एक, एक देखिए मन की शांति के लिए बेस्ट टाइम है। आपको लास्ट देखें इसको, ये जो महीना है सितंबर में जो भी आप काम करना चाहते हैं, देखिए 10 अगस्त से 10 सितंबर तक, क्योंकि 10 सितंबर से गुरु बुध वक्री हो रहा है, यानी कि आपका जो रूलिंग प्लेनेट है, कैप्टन ऑफ the ship है आपका, वो रेट्रो हो रहा है, यानी कि पीछे जाएगा, यानी कि आपको ऐसा लगेगा जो हाथ में काम था वो रुक गया। और ये काम आपको 2 अक्टूबर के बाद होगा। 2 अक्टूबर से बुध वापस मार्गी हो जाएगा, यानी कि 10 सितंबर के पहले घर को प्लान कर लीजिएगा। अदरवाइज बाद में क्या होगा, आप जाएंगे आएंगे घर देखने के लिए, कुछ बात नहीं बनेगी। वो 2 अक्टूबर से 25 अक्टूबर में घर का मामला एकदम क्लियर हो जाना चाहिए। ये माइंड में फिट करके चलो, वेरी फर्स्ट थिंग। और एक अजब शांति का अनुभव कर लेंगे। अब डेट वाइज प्रेडिक्शन करता हूं, बाद में थोड़ा डिटेल में बताता हूं। 31 अगस्त से 4 सितंबर तक का टाइम है, ये time to enjoy with your friends. आपके दोस्तों के साथ कहीं ना कहीं आपको 31 अगस्त से 4 सितंबर फ्रेंड्स के साथ एंजॉय करने का टाइम है। बहुत बड़े बड़े सपने देखने का टाइम है। टाइम Time of change in your investment portfolio. ये टाइम में आप 31 अगस्त से 4 सितंबर में किसी दोस्त की मदद भी लेंगे, घर को प्लान तो कर ही लेंगे आप। और वो 4 सितंबर, देखिए अभी दशा महादशा भी जरा फल फेवर में होना चाहिए। अगर समझो शनि की महादशा है, राहु की महादशा है, तो थोड़ा ट्रबल होगा, बट ये काम होने की संभावना ज्यादा है, ये बात समझ लीजिएगा। 4 सितंबर तक हाथ में इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो में आप पॉजिटिव चेंज करने की कोशिश भी करेंगे। और मैं शेयर बाजार से दूर रहने का सजेशन इसके लिए दे रहा हूं आपको। केतु आपके फिफ्थ में, इसके लिए शेयर बाजार में <clears throat> से इन्वेस्टमेंट अभी निकालने के लिए भी ये टाइम ठीक नहीं है। शेयर बाजार बहुत काफी नीचे है। 5 सितंबर से 14 सितंबर मैंने लिखा है careful day, this is an expensive day. इसको आप कहीं ना कहीं मार्क करके रखो, थोड़ा एक्सपेंसिव है। लोग आपके पीछे कोशिश कर रहे हैं आपको आपके कैरियर में, आपके काम धंधे में आपको नीचे गिराने की। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो, बिजनेस करते होंगे तो ये टाइम आपको पैसे की शॉर्टेज देगा 5 से 14 तक। 5 से 9 तक तो ठीक ठीक चलेगा, लेकिन जैसे ही 10 तारीख हो गया, यानी कि बुध रेट्रो हो गया, वहां से लेके 14 तारीख तक पैसे की काफी शॉर्टेज में आप फील करेंगे कि बहुत काफी शॉर्टेज आपको फील होने लग जाएगा। फिर किसी दोस्त की मदद मिलेगी आपको 15 तारीख से 19 तारीख में, किसी फ्रेंड की हेल्प मिलके आप उस 15 से 19 में आप अपने आप को उसमें से निकाल पाएंगे। 15, 16, 17, 18, 19 to time to enjoy with your friends, दोस्तों के साथ। देखिए मैंने जेमिनीज को हमेशा हम बोलते हैं कि संग दोष, अच्छे लोगों की दोस्ती करो, ये सजेशन देते हैं हम जेमिनीज को। और ये सजेशन जेमिनीज को इसके लिए देते हैं, Gemini मतलब बुध, इसका लॉर्ड है बुध। बुध माने देखिए वो नपुंसक ग्रह बोला जाता है। फीमेल के साथ रहेगा तो फीमेल जैसा दिखता है, मेल जैसा रहेगा साथ रहे मेल जैसा दिखता है। यानी कि ये ग्रह अच्छे लोगों के साथ रहे। अगर आपका बेटा Gemini लग्न है, आप उसको बराबर समझ लीजिएगा, आपको ध्यान देना है उसके उठने बैठने पर। अगर आप Gemini है, आप वीडियो देख रहे हैं मतलब Gemini, तो आपके आपकी दोस्ती पर बहुत केयरफुल रहना चाहिए। गंदे लोगों के साथ ना उठना बैठना चाहिए, ना उनके साथ जीने का तरीका, उनसे दूर ही रहना चाहिए। अगर आप उनके साथ रहने लगे आपको सबसे ज्यादा इफेक्ट होता है, क्योंकि आप लोगों, you are the messenger of the God. किसी से कुछ लेना है और किसी को देना है, मतलब विचारों का बात। आपका कोई भी आजू बाजू अगर कोई आपके बारे में बुरा सोचता है आपको तुरंत समझ में आता है, कोई आपका अच्छा सोचता है आपको तुरंत समझ में आता है। That is because you are ruled by the Gemini, Mercury messenger of the God है। आपके पास भगवान का पहला संदेश पहले आपके पास आता है, इधर की बात उधर ले जाना वो सब आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और 15 से 19 तारीख दोस्तों के साथ का रिलेशंस को भी इंप्रूव कर पाएंगे आप। 20 तारीख से 22 तारीख मैंने लिखा है if you are a jobless, ये ये तो मैं समझता हूं 20 से 22 में आपके बॉस के पास कोई प्रॉब्लम लेके जाना है तो ये बेस्ट दिन साबित होगा। नौकरी करते हो तो। अगर आप बिजनेस करते हो तो बहुत बड़ी मीटिंग हो जाएगी 20 से 22 में। ऐसे तो देखिए ये जो समय जो चल रहा है 21 अगस्त से 25 अक्टूबर, आप घर के अंदर बहुत आनंद में जिएंगे, पूरा घर गेस्ट से भरा पड़ा रहेगा, बहुत घर में मेहमान मेहमान और बहुत आनंद, मन के अंदर एक शांति का तो अनुभव करेंगे, बट ये काम धंधे में शांति का अनुभव 20, 21 और 22 ये तीन दिन बहुत अच्छा रहेगा। 23, 24 और 25 आप आध्यात्म की तरफ सरकने लग जाएंगे। आपको आपका मन कोई लकी चांस भी देगा, मन आध्यात्म की तरफ भी जाएगा, मंदिरों में आप चक्कर मारना शुरू कर देंगे 23, 24, 25, कोई ना कोई ट्रेवलिंग भी हो सकता है। This is the lucky time. आपके भाई बहन के साथ का रिलेशंस को भी आप 23, 24, 25 को इंप्रूव करने की कोशिश करेंगे। और 25 तो मैंने जो मोहब्बत करते हैं उनके लिए भी बेस्ट बोला है। रोमांटिक डे साबित होने वाला है 25 आपके लिए, क्योंकि 25 तारीख को चंद्र शुक्र का अपोजिशन हुआ है। आपके पड़ोस के स्थान में शुक्र आया, देखिए पड़ोस में शुक्र आया मतलब 23 सितंबर तक कोई हो सकता है पड़ोस में आपका नैन क्या बोल सकता है, आंख मिचोली जैसा भी संबंध बन जाए अगर उम्र छोटी है तो। मैं ये समझता हूं 23, 24, 25 will be the lucky day, will be the religious day, day to interfere with your in a marriage life of your brother and sister. तो 23, 24, 25 अच्छा है। 26 से 30 वापस देखिए, ये जो है ये अपमानजनक सिचुएशन है, ध्यान में रखिएगा। ये तो देखिए पैसा वापरने का टाइम है, एक्सपेंसिव टाइम है, आपके पीछे षड्यंत्र भी होने लग जाएगा। 5 से 14 में केयरफुल रहिएगा, मतलब when you speaks, आप जब बोलते हैं तो फंसते हैं। मैं ज्यादातर Gemini को देखता हूं बहुत बहुत बोलते हैं, और ज्यादातर आप जैसे लोग मैं मार्केटिंग में ट्यूनिंग में देखता हूं, मार्केटिंग के हिसाब से देखता हूं, बहुत सक्सेस होते हैं। गुरु कर्मस्थान में है, ये भगवान की कृपा है। अभी ओवरऑल देखें तो इस महीने में मैंने 30 सितंबर तक का आपको बताया कि ये टेंशन का टाइम, कोई अपमान होगा आपका 26 से 30 में, वजह कुछ भी हो। कभी ये टाइम ऐसा है कि 26 से 30 में हो सकता है कि आपके पत्नी के परिवार के लोग, देखिए जो तनाव था आपका 17 अगस्त के पहले, पत्नी के फैमिली और आपके फैमिली के बीच में जो 17 अगस्त के पहले का जो तनाव था वो काफी कम हो गया 17 अगस्त के बाद। अभी <clears throat> ये टाइम हो सकता है 26 से 30 आपके ससुराल से कहीं ना कहीं कोई ना कोई रिलेशंस आपका इंप्रूव होगा, आप उसके कनेक्शन में आ जाएंगे। और ये वो टाइम है जब आप थोड़े बहुत टेंशन में रहेंगे, मानसिक थोड़ा बहुत तनाव रहेगा। जॉब के लिए मैंने 20 से 22 बेस्ट बोला है, अगर आप जॉबलेस है और अगर ये गुरु बदलता है अप्रैल 2023 तक, कोई कोई लोग हम लोगों को लिख रहे हैं, कोई कमेंट बॉक्स में लिख रहा है कि sir since last 4 years 5 years I am a jobless, it's very surprise for me.
मेरे लिए बहुत बड़ी ये सरप्राइज है कि आप चार चार तीन तीन साल तक काम धंधे भी करके लोग होते हैं, ये भी मेरे लिए बहुत बड़ी सरप्राइज है। ये समय अप्रैल 2023 तक बेस्ट टाइम है समझो आपके काम धंधे के लिए, बहुत बड़ी। अप्रैल 2022 से 23 अगर आपका एडवाइजरी काम है, टीचिंग से रिलेटेड काम है, कंसल्टिंग से रिलेटेड काम है, तो बेस्ट टाइम चल रहा है। अप्रैल 2023 तक आपके काम धंधे में आपको एक अच्छी खासी अच्छी खासी आप पकड़ कर सकेंगे अप्रैल 2023 तक। और ये टाइम घर लेने का टाइम है। हो सकता है कि अगर आपका नेटिव प्लेस में घर बनाने की कोशिश करते हो, अगर आप कोई किसी बड़े शहर में रहते हो, नेटिव प्लेस की तरफ घर जा घर लेने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो भी हो सकेगा इस महीने में आपका। मैंने आपको बोला है 10 सितंबर के पहले कोशिश करिएगा, क्योंकि इक्कीस अगस्त से 10 सितंबर तक वो घर बनाने की कोशिश करिएगा। अगर नहीं बनता है, not to worry at all, ये 2 अक्टूबर से 25 अक्टूबर में वो डन हो ही जाएगा, हो ही जाना चाहिए। दूसरी बात, हेल्थ के लिए मैंने बोला ऐसा, ये 5 से 14 थोड़ा कोई बहुत बड़ा अचानक मुसीबत सर पे पड़ने का सिचुएशन भी है। So I have written this, you have to be careful. 5 से 14 तक अगर उम्र बड़ी है तो की बात, उम्र छोटी है तो कुछ प्रॉब्लम नहीं होता, बड़ी उम्र है तो 5 से 14 में हॉस्पिटल की मुलाकात ना हो जाए तो अच्छा है। ये घर में शांति का और मौज का समय है, not to worry at all, negative समय नहीं है। और बिजनेस के लिए I said yes. देखिए आपका सप्तमेश और कर्मेश एक ही ग्रह है, मतलब पत्नी और कर्मस्थान। आप जैसे लोगों के जीवन में कर्मस्थान में पत्नी का बहुत योगदान होता है, पत्नी बहुत काम धंधे में मददगार होती है, विवाह होते ही नसीब बदलता है। बहुत बार मैंने ये भी देखा है, क्योंकि पत्नी और कर्मस्थान मतलब नया काम, पत्नी विवाह होते ही नया काम धंधा मिलता है, नया कोई ग्रोथ मिलता है, पार्टनरशिप में बिजनेस आपके लिए बहुत अच्छी चीज मानता हूं मैं। और इस साल आपका स्पाउस भी, अभी देखिए ये महीना मैं समझता हूं 21 अगस्त से 25 अक्टूबर तक आपके स्पाउस का रेपुटेशन भी बहुत बढ़ेगा, उसका काम धंधा भी बहुत बढ़ेगा। अगर कमीशन बेस काम कर रहा है आपका स्पाउस, आपकी पत्नी या आपका पति, अब Gemini लग्न है तो आपका पति या पत्नी, आप, आप जो Gemini है तो आपका स्पाउस यानी पति या पत्नी बहुत रिलीजियस है और वो बहुत मशरूफ हो जाएगा। 21 अगस्त से 25 अक्टूबर तक उसकी प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी, काम धंधा भी उसका डबल टिबल होने लग जाएगा, ये भी आप देखेंगे। अभी बिजनेस के लिए आयो रिटर्न यस, गुरु कर्मस्थान में है, अभी मुहूर्त देखने की जरूरत नहीं है। अप्रैल समझो, अभी भी मैं बोल रहा हूं 10 सितंबर से बुध वक्री हो रहा है, मैंने बोला। और अगर आपको ऑफर आ रहा है आपका इस समय में 10 सितंबर से 2 अक्टूबर, थोड़ा स्लो स्लो काम चलेगा, बाद में ग्रिप तो 2 अक्टूबर से आ ही जाना चाहिए, तो उसको पोस्टपोन नहीं करिएगा। मैं तो समझता हूं थोड़ा काम स्लो हो जाएगा तो मेंटली आप प्रिपेयर्ड रहो, इसलिए बता रहा हूं मैं आपको। स्टूडेंट के लिए 23, 24, 25 बेस्ट है।
तेईस, चौबीस, पच्चीस मैंने बोला कि रिलीजियस टाइम, और आपको क्या बोल सकते हैं कि आपके इनर माइंड में जो हायर एजुकेशन के स्टूडेंट है उनके लिए अच्छा है। आपको मैंने ट्रैवलिंग का बोला है, लक्की ट्रैवलिंग हो सकता है, और इस समय में आप इनर माइंड में जा पाएंगे। तेईस, चौबीस, पच्चीस आपके इनर माइंड में जाने के लिए बेस्ट टाइम है। प्यार करते हैं उनके लिए नौ और पच्चीस बेस्ट है। नौ और पच्चीस को देखिए, नौ तारीख को ये अपोजिशन हुआ है सिंह और कुंभ का। मैंने बताया आपको कि आपके पड़ोस में हो सकता है कोई लव अफेयर का चक्कर हो सकता है, हो सकता है मतलब ये सामने से प्रपोजल आएगा, ये संभावना ज्यादा है। नौ सितंबर <coughs> शाम को सात बजे के बाद, मतलब दस तारीख भी हो सकता है ये काम, दस तारीख तो भी अच्छा मान सकता हूं मैं, नौ और दस को। और पच्चीस तारीख अगर आपको प्रपोज देना, देखिए छह तारीख ये घर के अंदर बहुत खुशियों का वातावरण, भले पैसा हो या ना हो कोई मायने नहीं रखता इस बात को। आप घर में हो सकता है पूरा परिवार एकत्रित हुआ हो, साथ में खाना होता होगा, दोस्तों के साथ, मामा के साथ का एक जबरदस्त ट्यूनिंग होगा। This is the time to get a peace at your home, बड़ी शांति का अनुभव हो सकता है। देखिए आप गोल्ड खरीदने भी चले जाओ, ये जो समय है आपके लिए टू परचेस है गोल्ड है इक्कीस अगस्त से पच्चीस अक्टूबर, मतलब घर में खुशियां ही खुशियां है आपके। तो ये चीज मैं देख रहा हूं। स्टूडेंट को तेईस, चौबीस, पच्चीस बेस्ट है। प्यार करने वाले लोगों के लिए ये चंद्र शुक्र की युति प्रतियुति का बेस्ट टाइम है। विवाह के लिए नो, विवाह के लिए नो इसके लिए कि गुरु का अभी आपके सेवेंथ हाउस पर कोई भी प्रकार का रोल नहीं है। गुप्त प्रेम संबंध बनने के योग है। ये तारीख प्रपोजल मिलने का योग है। नौ तारीख तो अभी देखें आपको इकतीस अगस्त से तेईस सितंबर में तो सामने से प्रपोजल आ सकता है, ऐसी संभावना ज्यादा है। Share market I will say no. Share market का मैं नो इसलिए बोल रहा हूं, देखिए केतु आपके फिफ्थ में है। केतु माने झंडा, ये केतु माने बुद्धि बिगर का ग्रह जिसको सर नहीं है, ऐसा कि कोई बोलेगा इधर तो उधर चला जाए, कोई बोले उधर तो उधर चला जाता है। केतु ऐसा ग्रह है, आपके <clears throat> दूसरों की बात सुन के शेयर बाजार में कुछ नहीं हो सकेगा। केतु माने कंपन, सो शेयर बाजार से दूर रहिएगा अक्टूबर 2023 तक, जब तक केतु आपके फिफ्थ हाउस में है। अभी अप्रैल 2023 में गुरु आगे आएगा और आपके केतु को थोड़ा दबाएगा, यानी कि प्रेशर करेगा। और अप्रैल 2023 तक शेयर बाजार की गली में पैर नहीं रखेंगे तो शुभ रहेगा आपके लिए। अभी इस महीने में देखिए जो आठ सितंबर और तेईस सितंबर प्रदोष है, अगर आप एडवांटेज लेना चाहते हैं, भगवान शिव पूजन करते हैं, भगवान शिव के भक्त हैं, तो आठ और तेईस सितंबर बहुत अच्छा है। इस दिन उपवास करिएगा, और रात को शिव दर्शन करने के बाद, सूर्यास्त के आधा घंटा पहले और आधा घंटा बाद में शिव दर्शन करने के बाद भोजन लीजिएगा। चतुर्थी 13 सितंबर 29 सितंबर, ये वध पक्ष की अंगार की है 13 सितंबर, और 29 सितंबर है सूद पक्ष की चतुर्थी। अगर आपका देखिए प्रॉपर्टी का कोई इश्यू है, अभी देखिए आपका इस महीने में मंगल बारहवें में, तो मैं गुड़ का दान करने बोल रहा हूं ट्यूसडे को, बेडरूम में थोड़े झगड़े हो सकते हैं। आपका स्पाउस बहुत रिलीजियस है और आप जो है देखिए Gemini है, Gemini, मैं Gemini कभी अकेला नहीं देखता, Gemini को कहीं ना कहीं दोस्त होता है, गर्ल गर्ल है तो उसको बॉयफ्रेंड होता है। और ये ल, ये जो लग्न है ना, थोड़ा स्त्रियों के लिए थोड़ा थोड़ा अच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि ये लोग हमेशा दोस्त ढूंढते हैं, इनकी बातें सुनने के लिए कोई दोस्त इनको चाहिए, क्योंकि ये मैसेज इधर से लेना इधर देना, तो इनको मैसेज देने में बड़ा आनंद आता है आप लोगों को। ये थोड़ा अच्छा लग्न नहीं माना जाता। सो आपको ये मैं आपको गुड़ का दान करने बोला, गाय को गुड़ खिलाइए यथाशक्ति, जो अगर आपकी जो कैपेसिटी है उस हिसाब से गुड़ खिलाइएगा, लाभदायक रहेगा। अमावस्या है, देखिए सर्वपितृ अमावस्या, सर्वपितृ अमावस 25 सितंबर को है। <clears throat> 25 सितंबर को सर्वपितृ अमावस्या है। अमावस के दिन विष्णु सहस्त्रनाम करके बहते जल में नारियल बहाइएगा। इस महीने में देखिए 10 सितंबर से श्राद्ध पक्ष प्रारंभ होगा, यहां से 25 सितंबर तक श्राद्ध पक्ष रहेगा। ये श्राद्ध पक्ष में हम बहुत शुभ कार्य हम टाल देते हैं। टालने का एक ही वजह है कि this is the time you should give for your ancestor, आपके फोर फादर के लिए ये वक्त देने के लिए है। उनके लिए कोई जो यथाशक्ति आप जो कर सकते हो, उनकी तिथि के दिन उनके उनका उनका देखिए जो भी हमारा जो हर आत्मा अपने हिसाब से गति कर लेती, जो भी आत्मा है वो अपने हिसाब से गति करती है, बट इनके जरूर लाभ होते हैं, कम से कम आपके जीवन में इसका लाभ होगा। तो ये आपको 25 सितंबर सर्वपितृ अमावस्या है, कुछ नहीं कर सकते तो विष्णु सहस्त्रनाम करके बहते जल में नारियल बहाइएगा। मतलब नाम स्मरण में बहुत शक्ति, अगर आपके पास धन है तो उससे आप दूसरे की सहायता कर सकते हैं। धन में बड़ी शक्ति है इसलिए बोल, बोलते हैं लोग, पैसे में बहुत शक्ति है, आप किसी की आर्थिक मदद कर सकते हैं, आप किसी को अन्न दान कर सकते हैं, वस्त्र दान कर सकते हैं, बहुत कुछ चीज आप कर सकते हैं पैसे से। अगर धन नहीं है तो आप ईश्वर का नाम स्मरण कर सकते हैं। सो I said नाम स्मरण करिएगा, विष्णु सहस्त्रनाम करिएगा अमावस के दिन 25 सितंबर के दिन श्राद्ध पक्ष का प्रारंभ और अंत। नवरात्रि का प्रारंभ होगा 26 सितंबर से। देखिए अगर आपका आपकी कुंडली में शुक्र कन्या राशि का है, 6 8 या बारहवें में, बारहवें में तो शुक्र अच्छा माना जाता है, बट 6 8 में छह में है, आठ में है, मतलब ये या तो शुक्र सूर्य से अस्त है, मतलब सूर्य से काफी करीब है। जो भी ग्रह सूर्य से करीब आ जाता है, शुक्र जैसा ग्रह बहुत करीब आ जाता है तो अस्त हो जाता है। बुध नेगेटिविटी नहीं दिखाता, बट शुक्र बहुत बार अस्त हो जाता है। शुक्र अस्त हो गया तो वैवाहिक जीवन में सुख में बाधक बन जाता है, यानी कि प्रॉब्लम देने वाला बन जाता है। ऐसा है तो नवरात्रि में कन्या भोजन कराइएगा, छोटी छोटी लड़कियों को, नौ दस साल की से छोटी लड़कियां हो उनको भोजन करवाइएगा, यथाशक्ति खीर पूरी का भोजन कराएं। आपके लिए नवरात्रि देखिए छब्बीस सितंबर से जो माता जी की भक्ति करते हैं, इस समय में आपके कुलदेवी का दर्शन करने अगर जा सके तो बेस्ट है। नवरात्रि में छब्बीस सितंबर से माता जी का दर्शन करने अगर हो सके तो जरूर जाइएगा आपकी कुलदेवी का, ये ध्यान रखें। और दो तीन बातें देखिए, ये तो मैंने आपको बता दिया, चंद्र शुक्र का युति और प्रतियुति, ये देखिए ये एक सौ अस्सी डिग्री मतलब प्रतियुति सामने सामने, और ये पच्चीस सितंबर को ये युति है जीरो डिग्री। ये है चंद्र शुक्र का रोमांटिक डे है दोनों। मैंने बताया आपको कि रोमांटिक डे के दिन नौ और पच्चीस बेस्ट दिन बताया। ये चंद्र गुरु का गज केसरी योग, ये पांच ग्यारह अठारह और छब्बीस, ये आप एक क्रॉस चेक ऐसा करो, देखिए पांच भी इधर है ग्यारह भी इधर है, मतलब यहाँ धन आएगा लेकिन वो चला जाएगा। अठारह अठारह यहाँ नहीं है, मतलब ये अठारह वाला दिन आपके लिए लग्न और कर्मस्थान का है, मतलब ये गज केसरी योग भी काम का है। छब्बीस तारीख यही है, तो मतलब ये गज केसरी योग आपके लिए पर्सनली काम का है। बाकी का आप जहां भी काम के लिए काम करते हैं वहां अगर आपका ज्यादातर, मैं जेमिनीज को मार्केटिंग से जुड़े, मैंने बहुत जेमिनीज देखे हैं मेरे लाइफ में। मार्केटिंग इसलिए कि आपके पास एबिलिटी है रीड करने का। कस्टमर दुकान में एंटर होते ही या तो कस्टमर से सिर्फ बात होते ही आप रिकॉग्नाइज कर लेते हैं ये माल लेगा या खाली बातें करेगा। ये आपकी extra ordinary god gifted ability है, एबिलिटी टू रिकॉग्नाइज अदर्स। तो ये काम का चीज है आपका लिए कि आपको पैसे का कलेक्शन का काम मिला हो तो ये तारीख के दिन आप उसका यूज कर सकेंगे। देखिए अभी सूर्य आपके तृतीय स्थान में आया हुआ है और ये भाई बहनों का स्वाभिमानी स्वभाव ये सत्रह अगस्त से सोलह सितंबर तक आप देखेंगे, बैड नहीं है आपका। I said सत्रह सितंबर से आप पूरा महीना देखिए, अभी सोलह अक्टूबर तक ये जो सूर्य चतुर्थ में आया लेकिन बुध साथ में, यानी कि बुध आपकी बाजी वहां संभालेगा, मन के अंदर शांति एज it is रहने देगा। मंगल बारहवें में तो मैंने इसका उपाय बताया, <clears throat> गुड़ का दान करना है, ब्लड डोनेशन कर सकते हो तो भी बेस्ट है। मंगल बारहवें में हो तो ब्लड डोनेशन भी किया जा सकता है, गुड़ का दान भी किया जा सकता है। आपके लग्न का सबसे बड़ा दुश्मन है मंगल। मंगल माने झगड़ा, ध्यान में रखें। आप कभी भी याद रखें, कर्ज ले नहीं, झगड़ा करे नहीं। आपके जीवन में कोर्ट कचहरी की जाने की नौबत आ गई समझो तो फिर लड़ते रहो दो पांच सौ साल तक केस। मतलब ध्यान में रखो, शत्रु छोटा भी हो अगर आप आप उस, मैंने कर्ज से कोर्ट कचहरी से और झगड़े से जेमिनीज को बहुत परेशान होते देखा है। ये this is for ever, this tips is for ever, not for this month. ये हमेशा के लिए बात ध्यान में रखनी चाहिए। मैं ये शायद बहुत बार बोलता भी होऊंगा, बहुत बार बोलूंगा भी। अब शनि देखिए आपके अष्टम में कर्मस्थान को देख रहा है। थोड़ा काम धंधे में आपको रिलीफ मिला था अभी अप्रैल से 12 जुलाई तक, 11 जुलाई तक। अब 12 जुलाई से आपके काम धंधे में वापस आपको आपका कर्म क्षेत्र में आप घेरे जा रहे हैं, यानी कि 12 जुलाई से 16 जनवरी तक ये शनि आपके कर्मस्थान को देख रहा है। हो सके तो शनि मंदिर में रेगुलर जाइए। जितने शनिवार शनि मंदिर शनिवार आएंगे 12 जुलाई से 16 जनवरी तक, जितने जितने सैटरडे आते हैं, ये सब सैटरडे को शनि मंदिर में जाके यथाशक्ति फूड डोनेशन कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो हनुमान जी के पैर के ऊपर तेल चढ़ाइए, अच्छी बात है। उड़ीद के दाने डालकर तेल चढ़ाइए, बहुत अच्छा बात है। उसमें 8 दाने डाल दीजिएगा उड़ीद के, और हनुमान जी के पैर के नीचे पनौती हो, वहां हनुमान जी के पैर पे तेल चढ़ाने का बोल रहा हूं। यह आठवां शनि बंधन देता है, रिमेंबर दिस. हेल्थ के भी, आपके हेल्थ का भी प्रॉब्लम देता है ये आठवां शनि। उम्र ज्यादा है तो हेल्थ का भी प्रॉब्लम देता है, यानी कि हेड डेटोरेट होता है, पैर के प्रॉब्लम दे सकता है। देखिए आपका जो भी जेमिनीस है, आप खुद भी देख लीजिएगा, आपसे बड़े जो जेमिनी लग्न वाले हैं उनके उनके पैर का प्रॉब्लम होता है, घुटनों का, घुटनों का ज्यादातर, मतलब ओल्ड एज में चलने से बहुत परेशानी होती है, वजन बढ़ने से होता है या कोई भी वजह से होता है। मैंने दुबले पतले जेमिनी को भी फेस करते हुए देखा है। So morning walk, evening walk करके आपके पैर का ध्यान रखिएगा। Keep watch on your feet. अगर आपके पैर मतलब घुटनों का अगर ध्यान नहीं देंगे आप, घुटनों का, नी का, नहीं तो बाद में नी रिप्लेसमेंट करो, ये सब तकलीफें आप लोग मैं फेस करते हुए देखता हूं। इन शॉर्ट ये महीना बहुत घर में खुशियों का लेकर आ रहा है। 10 सितंबर तक अगर आपने घर के लिए सिक्का मोहर मार दिया 21 अगस्त से 10 सितंबर तक तो बेस्ट है, नहीं तो फिर बाद में 2 अक्टूबर से आगे लड़ाइएगा। 2 अक्टूबर से आप वो सीधा होने लग जाएगा। 2 अक्टूबर से 25 अक्टूबर में घर का संपूर्ण योग बन रहा है। ये महीना खुशियों का महीना आ रहा है। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक मार्क कर दीजिएगा, कर दीजिएगा एट द एंड. और जो लोगों ने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, at the end I am requesting please subscribe my channel and thank you very much for listening.